Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ चिकन बिरयानी। ये काफ़ी सिंपल chikan chikan biryani और कम तेल में बनता है और बहुत टेस्टी लगता है। इसके लिए एक गिलास पानी लिया, मैं चावल ली हूँ मैं, उसे अच्छे से धो के उसको पानी निकाल के चार गिलास पानी लूँगी। एक गिलास को चार गिलास, क्योंकि हमें पानी निकाल देना है उबाल के। देखिए पक रहा है। उबालते समय मैंने दो चम्मच तेल और स्वाद अनुसार नमक और एक तेज पत्ता डाला था। देखो उबल के निकल गया है चावल। एक किलो Chikan ले रही हूँ मैं, बोन्स के साथ भी और पीसेस भी। पीसेस आप मन चाहे ले सकते हैं, छोटे या बड़े, मैं मीडियम साइज़ ले रही हूँ। पाँच टमाटर मीडियम साइज़ में कटे हुए, खड़े मसाले, अदरक लहसुन, सबको पेस्ट बना के मैं Chikan में डाल दूँगी। पीस लिया मैंने अच्छे से। उसमें आधा किलो दही, एक किलो Chikan को आधा किलो दही लगता है ये। उसमें दो बड़े चम्मच मिर्ची पाउडर, हम लोग थोड़ा स्पाइस खाते हैं इसलिए रखते हैं, आप कम खाते हैं तो कम डालिएगा। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, तेल चार बड़े चम्मच, स्किप हो गया मुझसे वीडियो। इसे डाल के अच्छे से मिला लीजिए। मिला के इसे दो घंटा साइड में रख दीजिए। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है तो आप एक घंटा भी कर सकते हैं। फिर इसको गैस पे चढ़ा के देखिए कड़ची इस तरह का यूज़ कीजिएगा, नहीं तो पीसेस टूटने का डर रहता है। उसे गैस के ऊपर मीडियम आंच में पकाइएगा जब तक वो पानी एकदम गाढ़ा ना हो जाए Chikan का। जैसा पक रहा है उसको रख के दस पंद्रह मिनट ढककर भी पकाइएगा। देखिए गाढ़ा हो गया है हमारा ग्रेवी। जैसे ऊपर देखिए तेल तेल आ रहा है, इसका मतलब है ऑलमोस्ट तैयार है हमारा Chikan. एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, एक बड़ा चम्मच गरम मसाला पाउडर, डाल के उसे अच्छे से मिला लूँगी मैं। इस स्टेज पे आँच धीमी कर दीजिए, क्योंकि हमें थोड़ी ग्रेवी चाहिए, क्योंकि राइस में मिक्स करने के लिए। देखिए, इसे ढक दीजिए और साइड कर लीजिए। एक कढ़ाई में बड़े चम्मच चार तेल डाल के मैं उसके ऊपर राइस डाल दूँगी मैं, जो हम लोग पका के रखे थे। देखिए इस तरह से इसे लहर बाय लहर में डालूँगी मैं। उसके ऊपर Chikan, फिर राइस, फिर ऑनियंस जो मैंने अच्छे से तल लिए थे, स्लाइस किए हुए ऑनियंस, उसे अच्छे से तल लीजिए रेड होने तक, फिर उसे यूज़ कीजिए। उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है बिरयानी में। आप चाहे तो मसाला पीसते समय भी ऑनियंस डाल सकते हो, उसमें भी बहुत टेस्ट लगता है। देखिए इस तरह से लेयर बाय लेयर डालते चलिए जब तक आपका पूरा भर ना जाए ऊपर तक, कढ़ाई पतीला जो भी हो। फिर फूड कलर एक एक करके मैं डालूँगी उसको मिक्स करके अलग अलग कटोरे में। इससे बहुत अच्छा कलरफुल दिखता है और बहुत टेस्ट लगता भी है। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और प्लीज़ कमेंट्स करना ना भूलें। आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहता है मुझे। Thank you. देखिए एक एक करके फूड कलर अच्छा लगता है। अगर आपको पसंद है तो आप स्किप भी कर सकते हैं, ऐसे ही रखिए, स्वाद में कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। फिर बीच बीच में से स्प्रिंग ऑनियंस, आप सिर्फ स्प्रिंग ऑनियंस और धनिया पत्ती से भी सजा के रख सकते हैं। मैं फूड कलर डाल रही हूँ क्योंकि ये लहर बाय लहर निकलता है तो बहुत अच्छा दिखता है प्लेट में। बस उसे ढक के एकदम सिम आँच में दस मिनट तक पकाइएगा, जस्ट दस मिनट तक। चाहे तो दो मुट्ठी पानी भी छिड़क दीजिए। एकदम सिम आँच में रखिएगा। देखिए तैयार हो गया हमारा चिकन बिरयानी। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब और सबको पसंद आएगा और बहुत जल्दी बन जाता है। देखिए तैयार हो गया हमारे चिकन बिरयानी, इतना सुंदर दिख रहा है। देखिए रायता के साथ मैं सर्व कर रही हूँ इसे मैं। आप चाहे तो ऐसे भी खा सकते हैं। खिले खिले चिकन बिरयानी के दाने देखिए राइस के कितने सुंदर दिख रहे हैं। Thank you.